नमस्कार दोस्तों आईए सबसे पहले पदम पूशकारों से सम्मंदित कुछ महत्यपून तद्यों को पढ़ लेते हैं पदम पूशकारों की होशना प्रती वर्स गंतंतर दिवस के अवसर पर की जाती है और गंतंतर दिवस का बनाया जाता है 26 जन्वरी को इन पूशकारों के सापना वर्ष 1954 में की गई थी और ये भारत के सर्वोच नागरिक सम्मानों में से एक है ये पूशकार तीन शेणियों में दिये जाते हैं पदम विभूशन, पदम भूशन और पदम शिरी इनकी सर्वोचता का करम भी यही है यानि की सबसे बड़ा पूशकार है पदम पूशकारों में पदम विभूशन उसके बाद पदम भूशन और उसके बाद स्थान आता है पदम सिरी का ये पुर्षकार विभिन विशों के अक्षेत्रों में दिये जाते हैं जैसे कि कला, सारुजनिक मामले, विज्ञान और इंजिनिरिंग, व्यापार वै उध्योग, खेल, सीविल सेवा, साहित्य एवं सिक्षा इन सभी अक्षेत्रों में ये पुर्षकार दिये जाते हैं और पदम पुषकार समीदी का गठन प्रतिवर्ष परधार मंती द्वारा किया जाता है आप ये भी जानते रहिए ये पुषकार भारत के राष्टरपती द्वारा आम तोर पर हर साल मार्च या अप्रैल महिने में दिये जाते हैं लेकिन भारत का सबसे बड़ा पुषकार है भारत रतन भारत रतन देश का सबसे बड़ा नागरिक पुषकार है और यह किसी भी अक्षेतर में आसाधान सेवा के लिए दिया जाता है अब आई ये बात कर लेते हैं पदम पुषकार 2023 के बारे में 2023 में पदम पुर्षकारों के लिए कितने व्यक्तियों को चुना गया है इस वर्स 106 पदम पुर्षकार विजेताओं के नामों की घोशना की गई है जिनमें 6 पदम वी भूशन, 9 पदम भूशन और 91 पदम शिरी शामिल है पदम पुषकार पाने वालों की सूची में 19 महिलाएं भी शामिल है जिनमें लेकी का सुधा मूर्ती, पार्श्व गाय का सुमन कल्यानपूर और अभिनेती रवीना टंडन का नाम भी शामिल है सुधा मूर्ती और सुमन कल्यानपूरा को पदम भुषन पुषकार से सम्मानित किया जाएगा जबकि रवीना टंडन को पदम शिरी पुषकार दिया जाएगा अब आएए जान लेते हैं पदम विभुषन से सम्मानित व्यक्तियों के बारे में वर्स 2023 के लिए कुल छे व्यक्तियों को पदम भी भुषन पुषकार से सम्मानित किया जाएगा जिन में शामिल है श्री बाल क्रिशन दोशी इनको वास्तु कला के अक्षेतर में ये पुषकार दिया जाएगा गुजरात के रहने वाले हैं और इनको ये पुषकार मरनो प्रांत दिया जाएगा श्री मुलायम सिंग यादव जिनका हाले में नेदन हुआ था इनको सारजनिक मामलों के अक्षेतर में ये पुषकार दिया जाएगा उत्तर परदेश के रहने वाले हैंगी इनको भी मरनोप्रांती पुषकार दिया जाएगा सिरी जाकिर हुसेन कला के अक्षेत्र में इनको ये पुषकार दिया जाएगा बहुती परसिद तबलावादक हैंगे महराश्चर से इनका संबंध है सिरी सिरी निवास वर्धन इनको विज्यान और इंजिनीरिंग के अक्षेत्र में पुषकार दिया जाएगा इसके अलावा सिरी SM कृषणा को ये पुषकार दिया जाएगा सारुजनिक और मामलों के अक्षेत्र में करनाटक से इनका संबंध है और छटे हैं सिरी दिलीप महालनाबिस इनको दवा के अक्षेत्र में ये पूशकार दिया जाएगा पस्षिम मंगाल के रहने वाले हैं और इनको भी ये पूशकार मरनो प्रांद दिया जाएगा दोस्तों आप इन सभी के नाम ज़रूर याद रखें, इनका सम्भन्द किस राजय से है और किस अक्षेतर में इनको ये पुशकार दिया जा रहा है, ये सभी डीटेल आपको पता होनी चाहिए, यहां से आपके एक्जामें डेफिनिटली एक नएक प्रशन पूशा जाएगा आएए भड़ते हैं पदम भूशन पूशकारों की और, इस वर्स कूल नो वेक्तियों को पदम भूशन पूशकारों से सम्मानित किया जाएगा, जिनमें शामिल हैं, शिरी कमलेज डिपटेल, इनको अध्यातमवाद के अक्षेतर में ये पूशकार दिया जाएगा, तेलं के रहने वाले हैं, इसके अलावा सूसरी सूमन कल्यानपूर, कला के अक्षेतर में महराश्टर से इनका सम्मद्ध है, स्वामी जिननानाथ जियर, इनको अध्यातमवाद के अक्षेतर में ये पूशकार दिया जाएगा, और तेलंगाना से इनका सम्मद्ध है, सूसरी वान इनको कला के अक्षेत्र में पुष्कार दिया जाएगा और इनका संभन्ध तमिलाडू से हैं। इनको कला के अक्षेत्र में पुष्कार दिया जाएगा और इनका संभन्ध करनाटक से हैं। पूछे जा सकते हैं। तो आपको अपने अपने राज्यों के जो भी वेक्ति हैं जिनको पदम पुष्कारों से सम्मानित किया गया हैं। ये नाम जरूर पता होने चाहिए। लेकिन जो इंपोर्टेंट हैं आईए उनको भी जानेते हैं यहां पर। सिरी नरेंदर्ट चंद्र देव वर्मा इनको सारुजनिक मामलों में ये पुष्कार दिया जाएगा। तिरपुरा से इनका संबंध है और इनको मरनो प्रांतिये पुष्कार दिया जाएगा। सिरी राकेस्त राधे जाम जुनजल वाला जो की बहुती बड़े व्यापारे थे हाले में इनका भी निदन हो गया है इनको भी पदम शिरी पुष्कार से सम्मानित किया जाएगा व्यापार और उद्ध्यों के अक्षेतर में और इनका संबंध माहरास्टर में हैं इनको भ जवी रवीना टंडन जो की बहुती परसिद अभीनेतरी हैं कला के एक्षेतर में इनको ये पुष्कार दिया जाएगा महरास्टर से इनका सम्मानित किया जाएगा तो आपको इनके नाम भी जुरूरी याद रखने हैं यहां से भी एक्जाम में प्रशन पूष्कार जा सक मुलायम सिंग्यादव को पदम वी भूष्कार मरनो प्रांच से नवाजा जाएगा तो हमें ज़रूर याद रखना है मुलायम सिंग्यादव जो की उत्रपरदेश के पूरा मुख्यमंत्री हैं और जिन्होंने समाजवादी पार्टी के स्थापना की थी इनको भी पदम व प्रशन का सही जवाब दे सकते हैं और यह प्रशन बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है आपकी प्रिक्षा में पूछे जा सकते हैं तो प्लीज आप इसका सही जवाब देने की कोशिस करना पहला प्रशन पूछा गया है पदम पूर्षकारों की शुरुवाद किस आगे बढ़ते हैं दूसरा प्रशन है भारत का सबसे बड़ा नागरिक पूर्षकार कौन सा है इसका सही जवाब होगा option A भारत रतन भारत का सबसे बड़ा नागरिक पूर्षकार है और उसके बाद पदम पूर्षकारों का स्थान हाता है नेक्स्ट इंपोर्टेंट कोईशन है पदम वी भूशन 2023 के लिए कितने व्यक्तियों को चुना गया है इसका सही जवाब होगा option B 6 व्यक्तियों को हमें ज़रूर याद रखना है पदम वी भूशन 2023 के लिए कुल 6 व्यक्तियों को चुना गया है नेक्स्ट कोश्चन है वर्ष 2023 के लिए कुल कितने वेक्तियों को पदम पूर्षकारों के लिए चुना गया इसका सही जवाब होगा ओप्शन D 106 कुल कितने वेक्तियों को पदम पूर्षकारों के लिए चुना गया है वर्ष 2023 के लिए 106 वेक्तियों को जिन में से 6 पदम विभूशन, 9 पदम भूशन और 91 को पदम शिरी पूशकार से सम्मानित किया जाएगा आए भड़ते हैं next important question की और अगला प्रशन है पदम पूशकारों में सबसे बड़ा पूशकार कौन सा है? याद रखें पदम पूशकारों की बात हो रही है तो इसका सही जवाब होगा option B पदम विभूशन पदम पूशकारों में सबसे बड़ा पूशकार कौन सा है? पदम विभूशन लेकिन भारत का सबसे बड़ा पूशकार कौन सा है? भारत रतन अगला प्रशन है निम्र लिखित में से किन्हें पधम विभुषन 2030 के लिए नामित नहीं किया गया है ये भी काफी अच्छा प्रशन है और इसका सही जवाब होगा ओप्शन D सू स्री रवीना टंडन इनको पधम शिरी पुषकार से सम्मानित किया जाएगा लेकिन जो अन्या ओप्शन है उन सभी को पधम विभुषन 2030 के लिए चुना गया है इसका सही जवाब होगा ओप्शन B नो वेक्तियों को पधम विभुषन 2023 के लिए कुल कितने वेक्तियों को चुना गया है नो वेक्तियों को चुना गया है और पधम विभुषन के लिए 6 वेक्तियों को लेकिन इन वेक्तियों को पधम विभुशन 2023 के लिए चुना गया है शिरी सिरी निवास वर्धन, सिरी S.M. कृष्णा और सिरी दिलीप महाल नाबिस इनको पधम विभुशन 2023 से सम्मानित किया जाएगा आईए भड़ते हैं आगे नेक्स्ट इंपोर्टेंट कृष्ण है पधम शिरी 2023 के लिए कितने वेक्तियों को चुना गया इसका सही जवाब होगा ओप्शन C. 91 91 वेक्तियों को दिया जाएगा पधम शिरी पुशकार 2023 नेक्स्ट कृष्ण है ये प्रशन भी काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है आप इसे भी जुरूर याद रखें प्रशन पूछा गया है इसका सही जवाब होगा ओप्शन A. कला के अक्शेतर में इनको वर्ष 2023 के लिए पधम विभुशन पुशकार से सम्मानित किया जाएगा नेक्स्ट इंपोर्टेंट क्वेशन है निम्न लिखित में से कि इन्हें वर्ष 2023 के लिए मरणो प्रांत पधम विभुशन पुशकार के लिए चुना गया है इसका सही जवाब होगा ओप्शन D. A. और B. दोनु इन दोनों को मरणो प्रांत पधम विभुशन पुशकार के लिए चुना गया है आईए देख लेते हैं अगला प्रशन दोस्तो ये प्रशन आपके लिए है प्लीज आप इस प्रशन का सही जवाब कोमेंट बोक्स में जुरू बताएं अगर डिटेल में बताएंगे तो हमें और भी अच्छा लगेगा और आपके कोमेंट को पिन भी कर दिया जाएगा प्रशन पूछा गया है आपसे प्लीज आप इस प्रशन का सही जवाब कोमेंट बोक्स में जुरू बताएं ये वीडियो कैसी लगे है ये भी बताएं अगर अच्छे लगे है तो प्लीज इसको लाइक और शेर करने नहीं बोलें अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज अभी सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत भहुत धन्यवाद